नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Jeev Aushadhi पर। आज हम आपको एक ऐसी समस्या के बारे में बताएंगे जो कई महिलाओं को परेशान करती है, जिसका नाम है irregular periods. Irregular periods के कारण और उनका समाधान हम इस वीडियो में जानेंगे और साथ ही हम देखेंगे कि कैसे सही आहार आपके लिए मददगार हो सकता है। Step one, understanding irregular periods. सबसे पहले समझते हैं irregularperiods क्या होते हैं। irregularperiods का मतलब होता है कि आपके मासिक धर्म के आने जाने में समय-समय पर अनियमितता होती है, यानी कि आपके मासिक धर्म के साइकिल में गड़बड़ी होती है। Step two, causes of irregular periods. Irregularperiods के कई कारण हो सकते हैं। सबसे आम कारण है हार्मोनल समस्याएं। हार्मोनल समस्याएं आपके शरीर के हार्मोन्स में असंतुलन उत्पन्न करती हैं, जिससे मासिक धर्म प्रबंधन में समस्या आती है। दूसरे कारण में तनाव, व्यायाम की कमी और खुराक में गलत आदतें भी शामिल है। Step three, importance of diet. Diet का महत्व समझना अत्यंत आवश्यक है। आपकी डाइट से आपके शरीर के हार्मोन्स पर सीधा प्रभाव पड़ता है और ये हार्मोन्स मासिक धर्म को नियंत्रित करते हैं। Step four, diet plan. आइए अब हम देखते हैं एक ऐसे डाइट प्लान को जिसे आप अपनाकर अपने irregularperiods को मैनेज कर सकते हैं। irregularperiods को कंट्रोल करने के लिए आपको इस तरह की डाइट लेनी चाहिए। फर्स्ट, प्राथमिक रूप से आपको पोषण से भरपूर आहार लेना होगा। आपके भोजन में फल, सब्जियां, दाल, नट्स और होल ग्रेन्स शामिल करें। इनमें विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपके शरीर के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। Second, iron rich food items जैसे कि स्पिनच, बीटरूट और बीन्स आपके शरीर के आयरन लेवल को सुधार सकते हैं और खून की कमी को रोक सकते हैं, जो मासिक धर्म के अनियमित होने का एक कारण हो सकता है। Third, fibre rich food items जैसे कि ओट्स, ब्राउन राइस और फ्लैक्स सीड्स आपकी पाचन तंत्र को सुधार सकते हैं और हार्मोनल इम्बैलेंसेस से लड़ने में मददगार हो सकते हैं। फोर्थ, विटामिन डी का सेवन बढ़ाएं, जो कि आपको कैल्शियम एब्जॉर्ब करने में मददगार होता है। इसी धूप में समय बिताकर या सप्लीमेंट्स के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। फिफ्थ, खाने में प्रोसेस्ड फूड्स और जंक फूड से बचना बेहद महत्वपूर्ण है। इनमें उपस्थित अधिक मात्रा में ट्रांस फैट्स और शुगर आपके शरीर के हार्मोन्स को बिगाड़ सकते हैं। Step five, role of hydration. स्वास्थ्य के लिए पानी का सही मात्रा में सेवन करना भी महत्वपूर्ण है। कम पानी पीने से डिहाइड्रेशन हो सकता है, जो मासिक धर्म के अनियमित होने का कारण हो सकता है। Step six, exercise and stress management. व्यायाम भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। रेगुलर व्यायाम जैसे कि योगा, वॉकिंग या स्विमिंग आपके शरीर को स्वस्थ रखता है और तनाव को कम करता है। तनाव को प्रबंधित करने के लिए रिलैक्सेशन टेक्निक्स जैसे कि मेडिटेशन और डीप ब्रीदिंग भी फायदेमंद हो सकती है। Step seven, consult a doctor.
और ध्यान रहे, अगर आपके irregularperiods गंभीर है और डाइट और लाइफस्टाइल चेंजेस से सुधार नहीं हो रहा है तो एक विशेषज्ञ से सलाह लें। हो सकता है कि किसी मेडिकल समस्या का कारण हो जो सही दवाई या उपचार से ठीक हो सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा कि irregularperiods को कैसे मैनेज किया जा सकता है। आपको याद रखना चाहिए कि डाइट और लाइफस्टाइल में परिवर्तन लाना मुश्किल हो सकता है, लेकिन ये स्वास्थ्य के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारी नई वीडियोस देख सकें। अपने विचार हमसे नीचे दिए गए कमेंट्स सेक्शन में शेयर करें। धन्यवाद।